हेलो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे कि Electrician कैसे बने और Electrician बनने के बाद हम लोग कमाई कैसे कर सकते हैं। तो देखो भाई, Electrician बनने के दो तरीके हैं। पहला है, अगर आप टेंथ और ट्वेल्थ पास हैं तो आप इस बेस पे आईटीआई कर सकते हो। आईटीआई के बाद आप डिप्लोमा कर सकते हो इलेक्ट्रिकल में। तो आपको आईटीआई करनी है। आईटीआई बेस पे भी बहुत सारी जॉब मिल जाती हैं और अगर आप डिप्लोमा कर लेते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहता है, क्योंकि आईटीआई और डिप्लोमा बेस पे बहुत सारी जॉब होती हैं जो आसानी से मिल जाती हैं। अगर हम किसी कंपनी में जाते हैं जॉब करने के लिए तो वहाँ पे आईटीआई और डिप्लोमा मांगते ही मांगते हैं। बिना आईटीआई डिप्लोमा के आपको वहाँ पे जॉब नहीं मिलेगी। या फिर दूसरा, आपके पास कम से कम पंद्रह बीस साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए जिस बेस पे कि आप कंपनी में जॉब करने लायक हो। दूसरा, अगर आप और भी आगे पढ़ाई करना चाहते हैं तो आप इसमें इंजीनियरिंग कर सकते हैं, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग। अब एक तरीका तो ये है कि आप पढ़ लिख के Electrician बने। दूसरा तरीका ये है कि आप किसी अच्छे Electrician के साथ मिलके काम सीख सकते हो। अगर आप किसी Electrician के साथ काम सीखते हो तो देखिए, यहाँ तो आपको आईटीआई में एक साल, दो साल, फिर डिप्लोमा में तीन साल, इस तरह से टाइम यहाँ पे ज़्यादा लगता है। देखिए, यहाँ पे तो समय लगता है, लेकिन जब आप किसी Electrician के साथ काम सीखते हो तो यहाँ पे आपको चार महीने छः महीने में काम आप सीख जाते हो और फिर आप फील्ड में रह के काम करना शुरू कर देते हो। तो पहला तरीका है आप किसी अच्छे गुरु, अच्छे उस्ताद या किसी अच्छे Electrician के पास काम सीखें। दूसरा, आप सोशल मीडिया पे भी आजकल ट्रेनिंग कोर्स चल रहे हैं, तो आप किसी भी अच्छे चैनल को देख सकते हो। यूट्यूब पे काफ़ी सारे चैनल हैं, जिनमें एक मेरा चैनल भी है, Vinod Kumar Technician. आप इस चैनल पे आके भी मेरी वीडियोस देख के काम सीख सकते हो। मैं आपसे पहले यूट्यूब पे रेगुलर नहीं था, मैंने तकरीबन एक साल में दस ग्यारह वीडियो डाली हैं, लेकिन अब मैं यूट्यूब पे रेगुलर रहूँगा। रेगुलर का मतलब हर एक या दो दिन में मेरी वीडियो आती रहेगी, जिसमें मैं बिल्कुल स्टार्टिंग से फेस न्यूट्रल, अर्थिंग, इनके बारे में स्टार्टिंग से वीडियो बनाऊंगा और घर की वायरिंग कैसे करते हैं, एमसीबी बॉक्स कैसे लगाते हैं और अंडरग्राउंड फिटिंग, ओपन फिटिंग, इस तरह की जो भी ज़रूरी वीडियोस होंगी वो मैं अब रेगुलर बना के यूट्यूब पे डालूंगा, तो आप इनको देखकर भी काम सीख सकते हो। दोस्तों, सबसे पहले तो अब आपको ये डिसाइड करना है कि आपको किस फील्ड में Electrician बनना है, क्योंकि इलेक्ट्रिकल की जो लाइन है ना, ये बहुत बड़ी लाइन है, इसमें हर चीज़ के Electrician होते हैं। अब जैसे देखिए, हम घर से शुरुआत करते हैं, जो घर के लोकल Electrician होते हैं। अब देखिए इनका काम क्या होता है, जैसे घर की वायरिंग करना, घर में स्विच सॉकेट जल जाते हैं उनको चेंज करना, एमसीबी बॉक्स के प्रॉब्लम दूर करना, इलेक्ट्रिसिटी मीटर से आगे पूरे घर में जो भी बिजली का काम होता है वो सब ये Electrician करते हैं। तो ये सिंगल फेज थ्री फेज के Electrician होते हैं। दूसरा, आप एसी फ्रिज के मैकेनिक बन सकते हो।
आप एसी फ्रिज लाइन में जा सकते हो, इसकी रिपेयरिंग का काम सीख सकते हो। तीसरा मोटर वाइंडिंग का है। तीसरा मोटर वाइंडिंग का है, जो कूलर होते हैं, पंखे होते हैं, इनकी मोटर ख़राब हो जाती है, या पानी के पंप हैं, वाटर पंप हैं, ख़राब हो जाते हैं, इनकी मोटर रिपेयरिंग का काम होता है। इसके बाद इलेक्ट्रॉनिक्स लाइन है, जिसमें आप ये टीवी, एलसीडी वगैरह ख़राब हो जाते हैं, रेडियो ख़राब हो जाती है, उनको रिपेयरिंग का काम आता है। इसके बाद पीसीबी रिपेयरिंग का काम है, ये भी इलेक्ट्रॉनिक्स से जुड़ा हुआ है। पीसीबी में देखिए आजकल ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन आ रही है, इनमें पीसीबी लगी होती है, एसी के अंदर पीसीबी होती है, और जो डबल डोर के फ्रिज हैं उनके अंदर पीसीबी होती है, आपके माइक्रोवेव में पीसीबी होती है। इनके जो रिपेयरिंग का काम है ये भी आजकल बहुत बढ़िया चल रहा है। सीज़न में लोगों को होश भी नहीं मिलता इस काम से। इनके अलावा भी बहुत सारी फील्ड रह जाती हैं, जैसे डीजी का है, और डीजी का काम है, डीजल जनरेटर होते हैं। तो मैं कहता हूँ कि ये लाइन बहुत बड़ी है और इसमें सभी फील्ड में हम लोग मास्टर नहीं बन सकते हैं। तो सबसे पहले आप डिसाइड कर लो कि आपको किस लाइन में जाना है। यहाँ पे देखिए Electrician का सारा काम सिंगल फेज थ्री फेज का और एसी फ्रिज रिपेयरिंग का काम, ये दो कामों में मेरी मास्टरी है। ये दोनों काम मैं तकरीबन 20 साल से कर रहा हूँ, तो इन दोनों कामों पे मेरी अच्छी पकड़ है। एसी में मैं स्प्लिट एसी, विंडो एसी का मैकेनिक हूँ। Fridge single door double door सभी तरह के फ्रिज रिपेयर करता हूँ, साथ में वॉशिंग मशीन रिपेयरिंग का काम है। तो ये तो मेरा एक काम है। दूसरा मेरा Electrician का काम है, जो सिंगल फेस और थ्री फेस में जो इलेक्ट्रिसिटी वर्क है वो सारा मैं करता हूँ। तो इन दोनों काम के बारे में आपको पूरी जानकारी मेरे यूट्यूब चैनल पे मिलेगी। और अगर आप कोई और भी काम करना चाहते हैं तो बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं, आप सर्च करके देख सकते हो। तो भाई सबसे पहले तो आपको ये डिसाइड करना है कि आपको Electrician का काम सीखने के बाद जॉब करनी है या अपना काम करना है। अगर आपको जॉब करनी है तो भाई आईटीआई और डिप्लोमा बहुत ज़रूरी है, बिना इनके आपको कंपनियों में जॉब नहीं मिलेगी। अगर आप घरों में काम करना चाहते हैं और अपनी दुकान करना चाहते हैं तो फिर आप इस फील्ड में आइए, अच्छे से जानकारी लीजिए, जहाँ से भी जानकारी मिले आप लीजिए, काम सीखिए अच्छे से मेहनत से। चार से छः महीने में आप अच्छी तरह काम सीख जाओगे, बल्कि एक या दो महीने में आप इतना काम सीख जाओगे कि घरों में जाके स्विच सॉकेट चेंज कर सकें, एमसीबी चेंज कर सकें और घर की वायरिंग के छोटे मोटे फॉल्ट दूर कर सकें। इतनी ट्रेनिंग तो आप एक दो महीनों में वैसे ही सीख जाओगे, अगर आप मेरे चैनल की वीडियोस कंटिन्यू देखते हो तब। अब भाई दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं कि Electrician की कमाई किस तरह से होती है। तो देखिए मैं आपको बताता हूँ भाई, Electrician बनने के बाद आप देखिए किस तरह से पैसे कमा सकते हैं, क्या-क्या काम है जो आपको करने हैं और किसके थ्रू आप पैसा कमा सकते हो और कितना पैसा कमा सकते हो। देखो भाई इसमें ना इनकम की कोई लिमिट नहीं होती, वो आपके ऊपर डिपेंड है कि आप जितनी मेहनत करोगे उतना पैसा आप कमा सकते हो इसमें। देखो सबसे पहला काम है जो हम करते हैं, हम घरों में जाके काम कर सकते हैं।
घरों में काम करके हम पैसे कमा सकते हैं। किसी की घर की वायरिंग में कोई फॉल्ट आ गया है, वायरिंग जल गई है, एमसीबी बॉक्स जल गया है, स्विच सॉकेट ख़राब हो गए हैं, तो पहला काम तो ये होता है कि हम घरों में जाके काम कर सकते हैं। दूसरा काम है कि भाई आप अपनी शॉप खोल सकते हो। अगर आप दिल्ली एनसीआर में रहते हो तो भागीरथ पैलेस, भागीरथ पैलेस ये लाल किले के सामने मार्केट लगती है, यहाँ पे बिजली का सारा सामान मिलता है। आपके wire, switch, socket, original, local सब तरह का माल यहाँ पे आपको मिलता है। वहाँ पे आप बीस से तीस हज़ार रुपये खर्च करके अपनी दुकान में सामान भर सकते हो। तो दूसरा काम हो गया, आप अपनी दुकान खोल सकते हो। दुकान खोलने के कितने फ़ायदे हैं ये भी मैं अभी आपको बताऊंगा इसमें। देखिए तीसरा काम जो है वो है छोटे बड़े आप ठेके ले सकते हो। छोटे बड़े ठेके से मतलब है कि भाई आपके अड़ोस पड़ोस में कोई मकान बन रहा है तो पचास गज का है, सौ गज का है, दो सौ गज का है, कितना ही मकान है, छोटा है बड़ा है कैसा भी है, आप उसका पूरा ठेका ले सकते हो। उसमें लेंटर में पाइप डालने से लेके दीवार में झिरी काटना, पाइप दबाना, बाद में वायरिंग करना, स्विच सॉकेट कसना, पूरा कंप्लीट आप उसके मकान का ठेका ले सकते हो। इसमें भी अच्छी खासी कमाई इलेक्ट्रिशियनों की हो जाती है, क्योंकि भाई देखो जो लोकल रेट चल रहा है ना वो तकरीबन बीस रुपये स्क्वायर फुट चल रहा है। बीस रुपये स्क्वायर फीट का रेट अभी मार्केट में जो सबसे कम रेट है वो चल रहा है। आप बीस स्क्वायर, बीस रुपये स्क्वायर फीट, तीस रुपये स्क्वायर फीट में किसी भी मकान का ठेका पकड़ सकते हो। और कमर्शियल में ये रेट तीस रुपये स्क्वायर फीट या चालीस रुपये या पचास रुपये स्क्वायर फीट तक का रेट हमें मिल जाता है। अब मान लीजिए कोई मकान है सौ गज का, सौ गज का कोई मकान बना रहा है अपना, तो सौ गज में तक नौ सौ स्क्वायर फीट होते हैं। और अगर आपने इस ठेके को बीस रुपये स्क्वायर फीट के हिसाब से भी पकड़ लिया तो आपके देखिए अट्ठारह हज़ार रुपये एक फ्लोर का काम आपके पास आता है। ये तो सबसे कम रेट है जो मैंने बताया है आपको, वरना तीस रुपये पैंतीस रुपये स्क्वायर फीट से कम में कहीं कोई Electrician कोई काम करने के लिए राजी नहीं है। अगर आप तीस रुपये स्क्वायर फीट भी लेते हैं तो देखिए नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस हज़ार रुपये का ये काम बनता है आपका। अगर आप बीस रुपये स्क्वायर फीट लेते हैं तो देखिए नौ सौ स्क्वायर फीट जो तकरीबन सौ गज की जो मेजरमेंट होती है उसमें अट्ठारह हज़ार रुपये का काम एक फ्लोर का बनता है। अब मान लीजिए उसने तीन फ्लोर चढ़ा लिए तो अट्ठारह तिया चौवन, आपका चौवन हज़ार रुपये का काम एक ही मकान से आ जाएगा। अब मान लीजिए कहीं कोई कमर्शियल कोई बिल्डिंग बन रही है दस मंजिल की और उसमें अगर आपको काम मिल जाता है तो वो चालीस से पचास रुपये स्क्वायर फीट के हिसाब से आपको मिलेगा और उसका एरिया भी ज़्यादा ही होगा। मान लो अगर वो दो हज़ार स्क्वायर फीट में कोई बिल्डिंग बन रही है और आपको वहाँ पे एक या दो फ्लोर का भी काम मिल जाता है तो दो हज़ार स्क्वायर फीट गुणा आप चालीस रुपये से ही कर लीजिए तो चार दूनी आठ, तो देखिए यहाँ पे अस्सी हज़ार रुपये का काम एक फ्लोर का आपके पास आता है। अब कमर्शियल कॉम्प्लेक्स में आपको काम कैसे मिलता है, देखिए कमर्शियल काम आपको कैसे मिलते हैं मैं बता देता हूँ। कमर्शियल जो काम होते हैं ना, कमर्शियल बिल्डिंग जो बनती हैं उनका काम इंजीनियर के पास जाता है।
तो इंजीनियर क्या करते हैं कि खुद काम नहीं करते हैं, वो लोकल Electrician पकड़ते हैं। अब मान लीजिए दस मंजिल की बिल्डिंग है तो वो किसी मतलब लोकल Electrician उनके पास होते हैं तो वो उनमें से उनको काम दे देते हैं। एक फ्लोर का काम या दो फ्लोर का या तीन फ्लोर का काम आपको दे दिया और अगले दो फ्लोर का काम किसी और Electrician को दे दिया। इस इस तरह से वो पूरी बिल्डिंग का काम डिवाइड कर देते हैं। उसमें आप डायरेक्ट काम नहीं पकड़ सकते हो, क्योंकि वही कोई बिल्डिंग बनती है तो उसके नियम होते हैं कुछ। वो ऐसे ही लोकल बंदों से काम नहीं कराते हैं, वो इंजीनियर के थ्रू काम कराते हैं। लेकिन इंजीनियर खुद काम ना करके वो इलेक्ट्रिशियनों को काम दे देते हैं। तो उसमें क्या है कि Electrician की कमाई यहाँ से भी अच्छी खासी होती है। और मान लो अगर आपके पास छोटे बड़े कुल मिला के दस ठेके चल रहे हैं तो आपकी साल की अच्छी खासी इनकम हो जाती है इसमें। आगे देखिए, अगर आपने अपनी शॉप खोली हुई है, अब मान लीजिए आप किसी के घर में या कोठी में काम करने के लिए जा रहे हैं, किसी के घर में या कोठी में या किसी फ्लैट में काम करने के लिए जा रहे हैं, तो वहाँ पे कोई एमसीबी ख़राब है तो आप अपने वहाँ से अपनी शॉप से एमसीबी वहाँ पे लगा सकते हो। और कोई स्विच सॉकेट ख़राब है तो आपकी शॉप में वो चीज़ें हैं, या वायरिंग जली हुई है तो आपकी शॉप में वायर है, तो आप अपनी शॉप से ही सारा सामान ले जा करके यहाँ पे घर पे कहीं पे भी काम कर रहे हो वहाँ पे आप लगा सकते हो। तो देखिए आपका जो माल है उसमें भी आपके थोड़े बहुत पैसे बनेंगे और बाकी जो आपने उस काम को करने के लिए जो पैसे ठहराए हैं उस बंदे से, वो पैसे भी आपको मिलेंगे इसमें। तो कमाई यहाँ पे भी अच्छी होती है इसमें। तो मेरे भाई देखा आपने कि एक Electrician कितने तरह से पैसे कमाता है, किस किस तरह से पैसे कमाता है। और और भी कई तरीके हैं, जैसे एग्रीमेंट कर लेते हैं कुछ लोग। अब आप कहोगे ये एग्रीमेंट क्या है, तो भाई एग्रीमेंट मैं बता देता हूँ। जो Electrician होते हैं ना, वो चार पांच कंपनियां जो उनके आसपास होती हैं, जो चार पाँच किलोमीटर की रेंज में होती हैं, उनसे एग्रीमेंट कर लेते हैं। जैसे मान लो पाँच हज़ार रुपये कंपनी का एग्रीमेंट कर लिया पर मंथ का, कि भाई साहब आपकी कंपनी में कोई भी फॉल्ट होता है मैं आके देख लूँगा, चौबीस घंटे मेरी फैसिलिटी अवेलेबल है, डे हो या नाइट हो, कभी भी कोई फॉल्ट होता है तो मैं आपको यहाँ पे आके उसको दूर कर दूंगा। कोई लाइट ख़राब है, लाइट चेंज करनी है, या वायरिंग का कोई फॉल्ट है, कोई एमसीबी जल गई है, तो इस तरह से कोई भी चीज़ है, कोई भी फॉल्ट है तो आप उसे मतलब वो पाँच हज़ार, छः हज़ार या चार हज़ार रुपये मंथली में आपको वहाँ की एएमसी मिल जाती है। तो जो भी कोई फॉल्ट होगा आप जाके उसको दूर कर देंगे वहाँ पे, और ये आपको मंथली वहाँ से पेमेंट आती रहेगी। इसमें भी लोग अच्छा पैसा कमा रहे हैं। तो मेरे भाई आप Electrician बनने के बाद आपके पास कमाई के बहुत सारे रास्ते आ जाते हैं, आप किसी भी तरीके से पैसा कमा सकते हो। तो मेरे भाई देखा आपने यहाँ पे Electrician बनने के बाद आप कितने तरह से पैसा कमा सकते हो। आपकी मेहनत है, आप जितनी ज़्यादा मेहनत करोगे उतना ज़्यादा पैसा आप इसमें कमा सकते हो। बाकी इसमें पैसे की कोई लिमिट नहीं है, मैंने आपको बता दिया है, आपके ऊपर है। आप जितनी ज़्यादा मेहनत करोगे, जितना ज़्यादा समय अपने काम को दोगे, उतना अच्छा प्रॉफिट आप इस लाइन में कमा सकते हो। तो मेरे भाई बस इस video में इतना ही। तो मेरे भाई अब आप जान गए होंगे कि Electrician किस तरह से पैसा कमाते हैं और इस लाइन में कितना पैसा है और आपको Electrician बनने के लिए क्या करना है ये भी आपको पता चल गया है।
दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो और आपको इस वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, कुछ मोटिवेशन मिली हो, तो मेरी वीडियो को लाइक करना, साथ में अपने इस दोस्त Vinod Kumar Technician को सब्सक्राइब जरूर कर देना, ताकि भविष्य में और भी मेरी इस तरह की मोटिवेशनल वीडियो आए आपको वो टाइमली मिल जाए। चलता हूं दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। मेरी वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।